मैं मेरे विदान्सवाक्षेतर का एक उधायना आपको उधाता। जब मैं विदान्सवाक के चुनाव से पहले लोगों से मिलने गया था, तो मेरे यहां भी इस किसम की चंचा चल ली थी, कि शायद अवे सिंधियवक की बार किसी दूसरे विदान्सवाक्षेतर से चुनाव लड़ेंगे। मुझे पूछते थे कि आप चुनाव लड़ोंगे कि दिल लड़ोंगे। मैंने उनसे का भई, मुझे कोई टिकेट मांगे थोड़ी रहनी किसी से। मेरी तो जेब मेर जो इस तरह का परचार करें मुझे लएंगे। उन्हें मिले ना मिले इस चीज़ का वरोसा है। जब मैंने उन में इस बात का फिर से विश्वास पैदा कर दिया कि मैं चुनाव लड़ोंगा। तो वोई कारिय करता फिर से अपने अपने गाम में अपने बूथ के ऊपर मजबूती के साथ खड़ा हुआ। ना केवल मजबूती के साथ खड़ा हुआ बल्कि उसने ये फैसला कर लिया कि कोई जोड लगा ले। बीजेपी की तरफ से बहुत कोशिश करी गई कि मुझे किसी तरह से चुनावाराया जाए। प्रदेश का प्रधान मंत्री भी गाम में आकर के दंस्वा करके लिया। अने एक सेंटर के मंत्री आई अने एक MP आई एक MLA आई दूसरे प्रदेशों से। उन्होंने बहुत जोड़ लाया। लेकिन हमारा जो काजिय करता था उसने भी एक फैसला कर लिया। कि मुझे चहे किसी के पैर मुगरने पड़े, चहे मुझे किसी को किसी तरह मनाना पड़े राजी करना में। मैं हर आलत में मेरे बूत पे, तरह मेरे गाम में चुनाव जिताने कातान कुण। उसी का नतिज है कि जहां पहले मेरे नाजीत पे सटा गाजपा के पक्षु में था, उन लोगों को विजारों को दो रहिमार कुण। चुनाव तो आरे आरे हैं। अगर भी आरे हैं।